आप सभी को मेरा नमस्कार। आप देख रहे हैं BodhisattvaPCS और मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त Amarendra Tiwari. My dear friend, अभी का जो हेडिंग है ना, जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं, test should be experimental not a comfort locus. कहने का मतलब कि टेस्ट जो है एक्सपेरिमेंटल होना चाहिए, कंफर्ट जोन का गेम प्ले नहीं होना चाहिए। ये मैं क्यों कह रहा हूं, काफी साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग इसमें आपकी क्लियर हो जाएगी कि टेस्ट के बदौलत आप अपनी तैयारी को कैसे एक्सेल कर सकते हो। My dear friend, हमारे द्वारा जो क्वेश्चन सेट किया जाता है, कितनी साइकोलॉजिकल इनपुट होती है। एक टीचर और एक साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग वाला व्यक्ति या टीम जब कोई क्वेश्चन सेट करती है तो उसमें किस तरीके का साइकोलॉजिकल इनपुट डालती है ताकि आप क्या हो जाते हो, गलत हो जाते हो my dear friend. ठीक है, आते हुए भी आपकी साइकोलॉजिकल गलतियां हो जाती हैं, तीन चार क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो टेस्ट को कैसे लेना है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं my dear friend. बने रहिएगा शुरू से लेकर लास्ट तक। और हाँ, if you are new at my channel then subscribe the channel and hit the bell icon for all the new notification my dear friend. कहने का मतलब क्या है कि देखो, बच्चे क्या करते हैं जब टेस्ट देने आते हैं ना, हमारे यहाँ टेस्ट देने आते हैं, मैं बच्चों से कहता हूं आप एक्सपेरिमेंट करो my dear friend. Experiment का ये आपकी जवानी है। टेस्ट देने का मतलब क्या हुआ, जवानी है, आप पंद्रह साल सोलह साल के हो, समझ रहे हो ना, इसे एज से मैं कंपेयर कर रहा हूं जहां पे आप हायर रिस्क ले सकते हो। ठीक है ना, आफ्टर फोर्टी आप रिस्क नहीं ले सकते हो, कहीं ना कहीं आपको सेटलमेंट करना ही पड़ता है। तो ये एक्सपेरिमेंट जो है, आ, ये टेस्ट देना, टेस्ट देना प्री एग्जाम मतलब एग्जाम के पहले का टेस्ट देना, ये क्या है, ये आपके किशोरावस्था या जवानी का फेज है, शुरुआती चरण का, जिसमें आप हायर रिस्क कैपेबिलिटी आप में होनी चाहिए my dear friend. कहने का मतलब कैसे होता है, जैसे देखो कोई यहाँ पे बच्चे आते हैं, जैसे डेढ़ सौ का क्वेश्चन, डेढ़ सौ का सेट है, फुल लेंथ टेस्ट है, डेढ़ सौ का है, तो कुछ बच्चे करते हैं, क्या करते हैं कि केवल उसी प्रश्न पे टिक मारते हैं या उसी प्रश्न को अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं जो उन्हें आता है, या तो हंड्रेड परसेंट आता हो या फिफ्टी परसेंट वाले जिसमें डबल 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 वाले उसमें ऑप्शन में कंफ्यूजन होता है, उतना ही मार के चले आते हैं और नंबर आ जाता है उनका पचहत्तर या अस्सी और उनको लगता है कि काम उनका बन जाएगा my dear friend. ठीक है, तो अच्छा है यदि उनको एक्यूरेसी पता है और इतना ही एक्यूरेसी पे अगर उनको लगता है कि ये एग्जाम मेरा क्लियर हो जाएगा तो उनके लिए अच्छा है। लेकिन मैं कहने का ये प्रयास करना चाह रहा हूं कि आपको ना हर एक टेस्ट का अनुभव यहाँ पे लेना पड़ेगा। ठीक है, आपने मान लीजिए कि पंद्रह टेस्ट आप कर रहे हो तो पंद्रह टेस्ट में पांच पांच क्या कर लो, पांच पांच के साइकोलॉजिकल गेम जो खेलना है आपको वो पांच पांच खंड में बांट लो। पांच टेस्ट में ये करो कि पांच टेस्ट में आपको करना क्या है, 150 आउट ऑफ 150 अटेम्प्ट करना है my dear friend. ठीक है, अब इसमें क्या होगा, जैसे पहला बार आप प्रयास करोगे इसको सोल्व करने का, तो इसमें होगा कि आपको सत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन ऐसे होंगे कि जो हंड्रेड परसेंट आ रहे होंगे। ठीक है, उसके बाद आपको मान लीजिए तीस से चालीस क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें आपको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वाला मामला पड़ रहा होगा। दैट मीन्स दो ऑप्शन ऐसे होंगे जिसमें आपको कंफ्यूजन होगा। तीसरा ये हो रहा होगा कि मान लीजिए कि फिर यहाँ से 20 से 30 प्रश्न ऐसे होंगे जिसमें आपको 33 परसेंट वाला मामला समझ में आ रहा होगा और रिमेनिंग में जो है रिमेनिंग में जो है वो चारों के चारों ऑप्शन आपके पल्ले से बाहर हैं। तो आपने इस केस में लगाया पाँच टेस्ट, तो आपको कितने मार्क्स आए माय डियर फ्रेंड? ठीक है, ये नोट करो, आपके पास अपना रिपोर्ट कार्ड होना चाहिए। मैं जब टेस्ट लेता हूं तो एक एक बच्चे का खुद से रिपोर्ट कार्ड बनाता हूं। आफ्टर टेस्ट मैं बच्चों से मिलता हूं, वन टू वन इंटरेक्शन के साथ, आपके कितना है कितना है, आप हमारे यहाँ आओगे इंक्वायरी लोगे तो मैं बच्चों का पूरा आपको वो दिखा दूंगा रिपोर्ट कार्ड। जैसे हमने सेक्शनल टेस्ट बाईस लिया, अभी पंद्रह फुल लेंथ टेस्ट चल रहा है, तो उसमें बच्चों का क्या रिपोर्ट रहा, कैसे उसको साइकोलॉजिकली बूस्ट किया हमने, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो आपको भी ऐसे ही करना है, कहीं से भी अगर मार्केट में किसी भी संस्था में टेस्ट लगा रहे हो, हमारे यहाँ भी चल रहा है, हमारे यहाँ भी ज्वाइन कर सकते हो ऑनलाइन ऑफलाइन। यहाँ पे वीडियो में फ्लैश भी हो रहा होगा, आपको काफ़ी डिस्काउंट के साथ मिल रहा है। तो और काफ़ी क्वालिटेटिव अप्रोच के साथ, साइकोलॉजिकल इनपुट के साथ टेस्ट बनाया गया है। इतनी साइकोलॉजिकल इनपुट कि आप, मैं आपको बताना चाहूँगा कि होता क्या है कि मान लो कि कोई आसान सा प्रश्न है, तो आसान से प्रश्न का उत्तर हम ए बी सी नहीं देंगे, हम डी डी दे देंगे। होता क्या है कि आप एग्जाम में पीयर प्रेशर रहते हो और आप यहाँ से मान लीजिए कोई आसान सा प्रश्न पढ़ रहे हो और यहाँ से आपको ट्रेवलिंग करनी पड़ेगी चौथे नंबर तक आने में, ठीक है, और इस ट्रेवलिंग के दौरान हो सकता है कि आप पर जो प्रेशर है एग्जाम का, उस वजह से इन तीनों में से कोई एक मार दो, गड़बड़ कर दो और आप डी तक पहुंचो ही ना और आपका पेपर जो है वो गलत हो जाए। प्री जो एग्जाम होता है ना, वो टोटली एलिमिनेशन का एग्जाम होता है। तो जिस बच्चे को साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग होती है, जिसे कहते हैं एग्जाम का नब्ज पकड़ना, वो एग्जाम को प्री एग्जाम उसका कभी रुकता ही नहीं है, चाहे वो ज्यादा पढ़े या कम पढ़े। कम प्रिपरेशन में भी बच्चे निकाल लेते हैं माय डियर फ्रेंड। क्यों? क्योंकि उनको इसका पता होता है, टेस्ट का पता होता है। टेस्ट का यही इंपॉर्टेंस है। Test should not be the comfort locus for you my dear friend. आपके लिए ये कंफर्ट लोकस किसी भी कीमत पर नहीं होना चाहिए। जितना भाला घोंपना है अपने सीने में टेस्ट के दौरान घोंप लो, जितना खून बहाना है टेस्ट के दौरान ही खून बहा लो। टेस्ट में ढाल का प्रयोग आपको नहीं करना है। टेस्ट में ओपन सीना चौड़ा करके ओपन सीना के साथ लड़ना है। जितना ब्लीडिंग होगी उतना ही आपको युद्ध के मैदान में कम ब्लीडिंग करनी पड़ेगी माय डियर फ्रेंड, ठीक है। अब इसका जो फाइनल वर्डिक्ट है उस पर आते हैं। तो मान लीजिए पांच टेस्ट में आपने देखा कि डेढ़ सौ आउट ऑफ डेढ़ सौ आपका कितना आया, ठीक है। इसके बाद फिर अगले जो पांच टेस्ट होंगे, अगला जो फाइव टेस्ट हो रहा है ना, अगले पांच टेस्ट में आपने क्या करा, आपको 140 पे ट्राई करना चाहिए या 130 पे भी ट्राई कर सकते हो। 140 और 100, अ, मतलब 140 आउट ऑफ 150 आपने अटेम्प्ट किया। अब उसके बाद कितने आए, उसके, उसको जो है रिपोर्ट कार्ड में अपना आरसी में आपने मतलब वो कर लिया, उसको, अम, लिख लिया। इसके बाद फिर पाँच, अब ये वाला जो पाँच है ना, ये आपका सेफ़ जोन हो, हो जाएगा। यहाँ तक पहुंचोगे तो आप सेफ़ जोन में आ जाओगे। आपको लगेगा कि मैं 145 कर रहा हूँ, 135 कर रहा हूँ, और इसमें एक्सपेरिमेंट कर करके करो, पाँच पाँच का अंतर करके करो, 125 कर रहा हूँ, 125 तो बिल्कुल मत करना, 125 से तो ऊपर ही करना है आपको। कभी भी 120, 150 आउट ऑफ 150 क्वेश्चन में कभी कभी भी 125 नहीं करना है। हाँ, आपकी एक्यूरेसी यदि 90% के आसपास है तब कर सकते हो, अदरवाइज नहीं। ठीक है, मैं बता रहा हूँ 145 से 135 के बीच 150। अब इसमें कितना आ रहा है, और इन तीनों को क्या करो, इन तीनों को मिलाओ। ठीक है, 15 क्वेश्चन ये कर लिए। फिर मार्केट में जाओ और कहीं से भी किसी भी कोचिंग संस्था का या हमारे पास आ जाओ, हम अपने कोचिंग संस्था में से आपको फ्री में दे, दे देंगे, आपको प्रिंट आउट दे देंगे फुल लेंथ टेस्ट का। ठीक है, उसमें से एक दो ले जाके लगाओ, एक फ्री में दे दूंगा, दूसरे के लिए पैसा लगेगा। ठीक है, तो आप ले जाके अपने घर पे बैठ के लगाना चाहते हो या टेस्ट सीरीज कहीं भी अन्य टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन करना चाहते हो तो करो, और उसमें आप अपना जो फाइनल एवरेज जो आपने निकाला है कि हमको कितना में लगाने पे कितना आएगा, उसके साथ ये सोचो कि ये मेरा एग्जाम है my dear friend, तब उसमें आपको देखना कि इसका प्रतिफल जो है काफ़ी पॉजिटिव मिलेगा। ठीक है, क्योंकि आप इतनी बार इसमें फेल कर गए होंगे ना कि आपके फेल करने के चांस मुख्य एग्जाम में, that means जो डी डे होता है आपका, जिस दिन जाके आप प्रिलिमिनरी एग्जाम देते हो, उस दिन फेल करने की संभावना जीरो के बराबर, नल के बराबर हो जाती है my dear friend. ठीक है, तो ये होना चाहिए। आपके टेस्ट पेपर का क्वालिटी डिपेंड करता है, जो टीम तैयार करती है वो डिपेंड करती है कि आपका सक्सेस रेट कितना होगा, जो टीचर आपको गाइड कर रहा है वो डिपेंड करता है, वो सारी चीज़। देखो जीवन में ना गाइडेंस की बहुत आवश्यकता है। जैसे शुरुआती गाइडेंस का लैक हमारे जीवन में, मेरे जीवन पर्सनली काफ़ी कम रहा, तो आदमी भटकता बहुत है। क्वालिटी होते हुए भी, उस तरीके का टेम्परामेंट होते हुए भी, प्रतिभा होते हुए भी क्या कर सकते हो आप, सफल नहीं हो पाते हो। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए आपको काफ़ी प्रिसाइज रूप से फूंक फूंक के कदम उठाना चाहिए। और हाँ, एग्जाम के नोटिफिकेशन कब आएगा, कैसे होगा, इसके बारे में आपको ज़्यादा नहीं सोचना है। ह्यूमन साइकोलॉजी है, थोड़ा बहुत डिस्टर्ब हो गए, एग्जाम आठ दस दिन के अंदर नोटिफिकेशन आ ही आ जाना है और एग्जाम का डेट भी उतना ही दिन आगे बढ़ेगा, ज़्यादा आपको समय नहीं मिलने वाला है। तो इस बज में पढ़ के आप अपना समय न व्यतीत करो, ठीक है। और हाँ, काफ़ी डिस्काउंट के साथ फ्रीडम सेल हमारे यहाँ चल रहा है, आप उस टेस्ट को लगाओ, ऑनलाइन टेस्ट ऑफलाइन टेस्ट आके यहाँ पे ले सकते हो और अपने प्रिपरेशन और पेस को मेंटेन करते हुए ईजिली 70 BPSC का संधान कर सकते हो my dear friend. आपकी सफलता की शुभेच्छा के साथ जय हिंद, जय भारत।